Hello everyone, welcome to the e-Education Let's Crack NIOS में आप सभी का स्वागत है। मैं Vaishnavi रजावत आपके सामने फिर से हाजिर एक नया वीडियो लेकर। तो आज का वीडियो है home science 3 to 1 12th standard के लिए, जो कि है फूड न्यूट्रिशन एंड हेल्थ। ठीक है, 10th standard के बच्चे भी इसको देख सकते हैं क्योंकि 10th और 12th का जो मैचअप है होम साइंस का, वो कहीं ना कहीं सिर्फ आपको नॉलेज होना चाहिए, बाकी के आंसर्स आप खुद अपने तरीके से लिख सकते हो। और NIOS में ये एक पॉजिटिव पॉइंट मुझे हमेशा नज़र आता है कि अगर आप अपने तरीके से आंसर लिखते हैं तो आपको ज़रूर से ज़रूर मार्क्स मिलते हैं, लेकिन जो क्वेश्चन का आंसर है वो कहीं ना कहीं क्वेश्चन से रिलेटेड होना चाहिए। ठीक है, क्योंकि पेपर आपको ब्लैंक छोड़ना नहीं है। ठीक है, तो आज हम बात करेंगे फूड न्यूट्रिशन एंड हेल्थ के बारे में कि कौन-कौन से फूड में, कौन-कौन से खाने में क्या-क्या न्यूट्रिशन, क्या-क्या तत्व होते हैं जो कि हमारे शरीर के लिए हेल्दी होते हैं, हमें ताकत देते हैं, एनर्जी। ठीक है, हमारे बॉडी को, सारे पार्ट्स को मूव करने में और साथ ही ताकत देती है चीज़ों को हैंडल करने में। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं। The term food brings to our mind countless images. We think of items not only that we eat and drink, but also how we eat them and the places and the people with whom we eat and drink. Food plays an important role in our lives and closely associated with the extent it is a probably one of the most important needs of our lives. The food that we eat is composed of small units that provide nourishment to the body that are required to varying amount in different parts of the body for performing specific functions. This means that good nutrition is essential for a good health. However, if our diet provides the important units in incorrect amounts, either very less or in excess of what is required, and result in an imbalance of a nutrient in your body, the condition is responsible for various deficiency diseases and slow or no growth of the body. In this lesson, you will learn that about why food is essential, its functions and components. You will also be introduced to the term like nutrition and the nutrients. After the learning the meaning of these terms, you will learn that sources and functions of the nutrients and the amount required by the in different individuals. In this paragraph, we learned about कि कौन से फूड में बहुत सारे, अब जैसे मैंने नाम ले लिया समोसे का, भाई समोसे आजकल सबको पसंद है, तो अगर मैं किसी फूड आइटम का नाम ले लूँ तो हमारे दिमाग में ये सारी चीज़ें अपने आप एकदम बताना नहीं पड़ता कि आपको सोचना है उस फूड के बारे में। हमारे दिमाग में पहले से आ जाएगा, किसी ने अगर किसी फूड का नाम लिया है, किसी खाने का नाम लिया है, तो जैसे एग्जांपल मैं आपको दूँ कि समोसे का नाम लिया और आपको सोचना नहीं पड़ेगा कि हाँ समोसा कैसा होता है, कैसा दिखता है, तुरंत आ जाएगा कि हमने कहाँ पर समोसे खाए थे और वो कहाँ कौन से दुकान में मिलते हैं, कैसे बनाते हैं, ये सारी इमेजेस अपने आप आ जाती हैं। तो कहने का मतलब यही है कि food plays an important role in our life, कि हमारे बॉडी के लिए या हमारे लाइफ में फूड की क्या महत्व है, क्या इम्पोर्टेंस है, कि बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंस है। अगर फूड नहीं होगा तो हमारी बॉडी नहीं चलेगी, एनर्जी नहीं मिलेगी। और आजकल तो बहुत सारे इश्यूज़ भी हो जाते हैं कि हम खाने पीने में ध्यान नहीं देते, हेडेक हो जाता है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं प्रॉब्लम्स क्रिएट करती हैं अगर हम खाने पीने में ध्यान नहीं देते हैं। तो कहीं ना कहीं फूड का बड़ा ही रोल है। The food that we eat compose for all small units. बहुत छोटी छोटी चीज़ों के लिए, हमारी हर चीज़ के लिए ज़रूरी है। अगर हम ज़्यादा सैलड नहीं खाते हैं तो हमारे बॉडी में कहीं ना कहीं कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स हो जाती हैं। आपके फोड़े फुंसी आने लगेंगे, ग्लो नहीं रहेगा फेस पे। ज़्यादा मिर्च मसाला खाओगे तो आपको पेट की समस्या हो सकती है, स्टमक पेन हो सकता है, या तो कोई इन्फेक्शन हो सकता है। तो कहीं ना कहीं ज़्यादा अगर खाते हैं तो भी दिक्कत होती है, नहीं खाते तो भी दिक्कत होती है। तो कहीं ना कहीं बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है फूड हमारी बॉडी के लिए। लेकिन कैसे कैसे टाइम पर क्या क्या खाना चाहिए, ये सारी चीज़ों का नॉलेज होना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ठीक है। The condition of the responsible various deficiency diseases and slow no growth of the body, कि हमें नहीं पता होता कि हमारे ग्रोथ के हिसाब से हमें क्या खाना है और क्या खाने से हमें ताकत मिलेगी और हमें किस एज में क्या-क्या सारी चीज़ें खानी चाहिए। ठीक है, तो इसका नॉलेज होना बहुत ज़रूरी है। तो ये सारी चीज़ें हम जानेंगे इस लेसन में। ठीक है, तो शुरुआत करते हैं फंक्शन ऑफ द फूड. अब फंक्शंस क्या हैं फूड के? Social function. Food and eating have a significance social meaning. Sharing food with any other person implies social acceptance. Food is also an integral part of the festivi-, uh, festivity everywhere in the world. Have you noticed that certain occasions such as birth of a child, a marriage or a birthdays are celebrated by having feasts and serving delicious food? Also has a specific significance and meaning of the religious context. अब जब बच्चा पैदा होता है, कि जैसे वो होता है ना कि छः दिन हो गए, भाई बारह दिन हो गए और सवा महीना हो गया, तो कहीं ना कहीं लोगों के लिए कहा जाता है कि भाई भोजन कराना है। हम्म, फिर हमें होता है तो उसमें भी एक चीज़ होती है कि अगर बच्चा छोटा है तो उसके छोटे होने पे हमें लोगों को क्या खिलाना है, और जब बच्चा अगर बर्थडेज करना है, पूजा होती है घर में और फंक्शंस हो रहे हैं तो उसमें हमें क्या खिलाना है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं अपने अपने मायने हैं, अपने अपने। तो उन्होंने यही कहा कि कौन से ओकेजन में क्या खाना देना है, तो ये भी एक नॉलेज होता है जो कि हम कह सकते हैं उसको सोशल फंक्शन। अब साइकोलॉजिकल फंक्शन किसको कहते हैं? We all have emotional needs such as need of for security, love and affection. Food is one of the, uh, one way through which these needs are satisfied. For example, how do you feel when your mother prepares or your favorite food or dish? कि हमें कैसा लगता है कि हमारी मम्मा, अ, बहुत अच्छा एक डिश बना रही है और हमें क्या फील होता है? You feel that she loves you, cares for you. Food is often served as a reward also. Do you recall giving a chocolate because someone had been good to see you? Similarly, certain foods become associated with the sickness, such as a khichdi, bland food. Uh, sickness is a unpleasant experience, hence even the food items served during this state may be associated with the unpleasant feeling. ठीक है, अगर हम बीमार होते हैं तो हमें क्या दिया जाता है? खिचड़ी दी जाती है, हल्का भोजन किया जाता है, क्योंकि जो भी हम मेडिसिन्स खाते हैं उसके वजह से अगर हम तीखा खाएंगे या तेल मसाले की चीज़ें खाएंगे तो उसके वजह से जो, अ, दवाइयों का असर है वो नहीं हो पाएगा, बॉडी में जल्दी कवर अप नहीं हो पाएगा। ठीक है, तो साइकोलॉजिकल फंक्शन क्या होता है? There are three psychological function perform by food. There are, uh, energy giving, uh, body building, regulate, uh, regulating body process and providing protection. ठीक है, अगेंस्ट डिजीजेस। तो हमें फूड जिस तरह से हम खाते हैं तो हमें एक ताकत मिलती है उस, अ, उस बीमारी से लड़ने का। ठीक है, let us see them in detail. Food provides energy. Everybody needs energy to do a work. Energy is required for a work, studying, eating, working, house or outside. You get these energy from the food that you eat. You need energy even when you are resting. You need energy when you are talking. You need energy when you are dancing. तो हर एक एक्शन करने के लिए हमें एक एनर्जी मिल चाहिए जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। Can you tell why different organ inside your body are always working? From the heart is pumping blood, stomach is digesting food, lungs are breathing in air, etc. All these organs are energy for their respective functions and food provides that energy. तो हमारे जो हम खाना खाते हैं हमें नहीं पता कि कौन सा खाना खाने से हमें कौन से ऑर्गन पर ये सारी चीज़ें जो हैं ताकत दे रही हैं। कौ-, मतलब हम खाना तो खा रहे हैं लेकिन हमें नहीं पता कि क्या-क्या ऑर्गन्स पे ये काम कर रही हैं, क्योंकि अगर ऑर्गन काम कर रहा है तो कहीं ना कहीं उसको ताकत मिल रही है, तभी वो काम कर रहा है।
Food help in body building. Have you ever wondered how a small child grow into an adult? Our body is already made up of thousands of small cells. ठीक है? Now cells are added to these to help the body to grow. Food is needed for the formation of new cells. Cells also die or damage due to injury. New cells need to be formed at this repair work in done with the help of food. Now food help to the body building. ये जो हमारी बॉडी है ये कहीं ना कहीं बिल्डिंग है। अगर इसकी एक भी खिड़की अगर खुली रह जाती है या कहीं खिड़की ख़राब हो गई तो उसकी वजह से रिपेयरिंग करना ज़रूरी होता है। तो उस रिपेयरिंग करने के लिए मेडिसिन्स की ज़रूरत होती है और अगर मेडिसिन्स हम टाइम पे नहीं लेंगे और उसके हिसाब से खाना नहीं खाएंगे तो उसकी वजह से प्रॉब्लम्स क्रिएट होती हैं। Food regulates body process and provides protection against diseases. Regulatory functions referred to be role of food in controlling body. Okay. Process, for example, our body temperature is maintained at 98.6 degree F or 37 degree Celsius. Similarity, the heartbeat are also maintained at 72 beats minute. ठीक है, 72 मतलब 72 बार पंपिंग होता है हमारा दिल। Excretion of a waste product from the body is also regular. If not, the body suffer from a disease called, uh, constipation, which can be lead to a further complications. All these processes are regulated by the food that you eat. The food that we eat gives us strength to fight against diseases, germs. Look at the illustration 4.1. Learn about the function of a food. अब हम फंक्शन जानेंगे इस डायग्राम को देख के, ठीक है। ये जो है पूरा खाना है, थाली में आप लोग को नज़र आ रहा है, ठीक है। अब इसके फंक्शन क्या है? सोशल, जहाँ पे हम पार्टीज़ में कुछ भी खा रहे हैं, जो कि जंक फूड भी हो सकता है, उसमें जो नहीं भी खाना चाहिए वो सारी चीज़ें हम ज़्यादा खा लेते हैं। जैसे हमने चॉकलेट ज़्यादा खा लिया या समोसे ज़्यादा खा लिया, चिप्स ज़्यादा खा लिए, तो उसकी भी मेंटेनेंस होती है ना, भाई हम थोड़ा थोड़ा खा रहे हैं तो ठीक है, बट हम क्या करते हैं, बहुत सारा दिख गया, अरे बहुत दिन बाद मिल रहा है तो हम बहुत सारा खा लेते हैं। उस वजह से हमें क्या-क्या प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, हमारे स्टमक को क्या प्रॉब्लम हो सकती है, या हो सकता है गैस की प्रॉब्लम हो जाए तो हम कॉन्स्टिपेशन से भी गुजरना पड़ सकता है, या तो रेगुलेशंस जो है हमारी बॉडी की वो ख़राब हो सकती हैं। साइकोलॉजिकल क्या होगा? साइकोलॉजिकल हमारी मदर वही चीज़ खिला रही है जो हमारी बॉडी के लिए अच्छा है, जो हमारी हेल्थ के लिए अच्छा है, हमारी स्किन के लिए अच्छा है, हमारे ब्रेन के लिए अच्छा है, जो हमारे, अ, ऑर्गन्स को काम ताकत दे, वो सारी चीज़ें जो हैं वो हमारी मदर खिलाती है, ठीक है। तो यहाँ पे सोशल वर्क किस तरह से काम होता है, तो यहाँ पे दो टाइप के खाने बताए गए। अब एनर्जी गिविंग, एनर्जी गिविंग में ग्रोथ किस तरह से हो रही है, एनर्जी किस किस फूड की मिल रही है हमको और उस हिसाब से ग्रोथ हो रही है। स्ट्रेंथ, रेगुलेटरी, किस तरह से हमारा जो ब्लड सर्कुलेशन है वो बढ़ रहा है because of the food. Foundation, ये सारी चीज़ें जो डायग्राम है ये फाउंडेशन ऑफ अ फूड की है। अब बात करते हैं nutrients and their functions. We all know that food help in a nourishment and health of a, of a body. The nourishment is about, about the small units called nutrients present in the food. And what are these nutrients? Now we will see कि इन फूड के न्यूट्रिएंट्स क्या-क्या हैं, ठीक है। यहाँ पे, अ, माइक्रो न्यूट्रिएंट्स एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट्स, यहाँ पे दो, अ, जो ये दिखाए गए हैं, ये डिफरेंस आते भी हैं exam में कि what are the micro nutrients and what is the micro nutrients. इसमें डिफरेंस आपको क्या करना है कि both macronutrients are the micro nutrients are equally essential for food health. Each nutrient play a significant, significant role in the body, ठीक है। अब दोनों का काम है बॉडी को एनर्जी देना, लेकिन अपने अपने तरीके से, अपने अपने वे में, ठीक है। These are the present are large quantity in food are also required in a large amount of the body. Carbohydrates, proteins, fats and oil, micronutrients, ठीक है। अब कार्बोहाइड्रेट का काम क्या होता है? Available carbohydrates. Carbohydrates are present in a large quantity as a starch, cereals, legumes, pulses, potatoes. They are present in a simple carbohydrate in sugar, jaggery, fruit, honey and milk. Starch and sugar are easily digested and provide energy to the body. अब जो ये सारी चीज़ें यहाँ पे बताई गई, जैसे पालक है, ग्रीन सब्जी है, हरी सब्जियाँ हैं, तो ये सारी चीज़ें बहुत जल्दी कार्बोहाइड्रेट हमें देती हैं हमारी बॉडी को, और इस वजह से डाइजेशन जो है वह बहुत अच्छे से होता है और हमें उसके वजह से कोई प्रॉब्लम नहीं होती है, ठीक है। तो जैसे जैगरी है, गुड़, फ्रूट्स, हनी, शहद, दूध, तो ये सारी चीज़ें हमारी बॉडी को बहुत अच्छे से डाइजेस्टेड, मतलब हमारा जो डाइजेशन है वो स्ट्रॉन्ग रहता है। और अगर हमारा पेट सही है मतलब हमारी बॉडी सही है। और अगर हमारे पेट, मतलब आपको कोई पेट की समस्या है तो इस वजह से जो पूरा सर्कुलेशन है वो ख़राब हो जाता है। इसलिए अक्सर कहा जाता है कि आपके पेट को सही रहना चाहिए ताकि आप स्ट्रॉन्ग रहें। Unavailable carbohydrate or dietary fiber, they are present in the form of a cellulose, hemicellulose, which are not digested in our body. They add bulk to the stool and help in an easy defecation process. Energy can be derived from carbohydrate, fats and proteins, and it is a measured in a kilocalories. However, carbohydrates are cheapest source of energy.
If there is a short supply of carbohydrate fats in a body, protein are utilized for energy production. Function of a protein is to provide body building. The therefore carbohydrate have to be consumed in a proper amount of a spare and proteins for the body and building purpose. Now इसमें क्या बताया कि अगर हमारी बॉडी में कार्बोहाइड्रेट अच्छे से हम खा रहे हैं कार्बोहाइड्रेट वाली चीज़ें जिसमें कार्बोहाइड्रेट फूड तो वो सारी चीज़ें के वजह से हमारी बॉडी में फैट्स जो है वो नहीं हो पाता है। और जो डाइटरी सिस्टम है अवेलेबल कार्बोहाइड्रेट डाइटरी फाइबर जिसमें फाइबर होता है वो सारी चीज़ें हम खाएँ जिसमें हमारा मतलब डाइजेशन अच्छा रहे वो सारी चीज़ें हम खाएँ ताकि स्टूल पास होने में हमें कोई दिक्कत ना हो कॉन्स्टिपेशन की हमारी दिक्कत ना हो और इस वजह से ये सारी चीज़ें बताई गई। Function of a carbohydrate are summarized here. Carbohydrate provide energy. Carbohydrate are main source of energy. Carbohydrate spare protein of the body building function. Now food sources of carbohydrate are cereals, wheat, rice, bajra, maize, etc. Pulses, rajma, chana, dal. Roots are tubers and potatoes, uh, potatoes, beetroot and tropia, uh, tapicoa, sorry, tapioca, sugar jaggery. ठीक है protein protein are needed to the body body building and I am going to protein and four kilogram energy protein भी बहुत ज़रूरी है हमारी बॉडी के लिए। Now we go to the function and sources of protein. The functions are needed to growth, maintenance, repair tissues, necessary for protection, enzymes, hormones, antibiotics, hemoglobin, etc. Help in a clot clotting of a blood, provide energy necessary. अब clotting of a blood मतलब अच्छे से ब्लड वेसल्स को काम करने दे और हमारी जो ब्लड में है कि कोई भी क्लॉटिंग ना हो, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है इसलिए हमें प्रोटीन वाले जो जिस जिस फूड में प्रोटीन हो वो सारी चीज़ें हमें खाना चाहिए। तो सोर्स क्या है जिसमें प्रोटीन होता है? Milk, meat, poultry, fish eggs, milk, cheese, paneer, curd. तो जो दूध से बनी सारी चीज़ें होती हैं उसमें प्रोटीन भर भर के होता है। इसलिए जब भी आपको प्रोटीन की कमी हो आपके बॉडी में तो ये सारी चीज़ें खाएं, ठीक है। Special features: animal protein, protein from meat, egg, milk and better than vegetable protein, protein from pulses as cereals. This is because of protein from vegetable sources do not contain or essential amino acids, ठीक है। अगर वेजिटेबल्स में जो प्रोटीन होता है, अगर हम वेजिटेबल्स खाते हैं तो हमारी बॉडी जो है वो कंजाइम अच्छे से करती है, ठीक है। और अगर हम, ठीक है, एनिमल भी मतलब जो भी नॉनवेज खाते हैं, जो नॉन वेजिटेरियन, वैसे तो वेजिटेरियन रहना चाहिए because I am vegetarian, that's I am saying it, but जो नॉनवेज है वो अगर जो भी खाते हैं लोग तो उसके उस खाने से डाइजेशन में भी प्रॉब्लम होती है, ठीक है, फैट तो बढ़ता ही बढ़ता है, लेकिन उसके बहुत सारे नेगेटिव पॉइंट्स ही हैं। ज़्यादातर आपको ताकत तो मिलती है, लेकिन उस वजह से जो आपकी बॉडी में फंक्शंस ख़राब होते हैं वो सारी चीज़ें बाद में पता चलती हैं। आपका फ़ैट भी बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है, डाइजेशन में भी जल्दी से बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होने लगती है बाद में, तो ये सारी चीज़ों की समस्या हो जाती है। इसलिए हमें ज़्यादातर वेजिटेबल्स खाना चाहिए जिसमें प्रोटीन है, including two or more sources of vegetable protein in each meal to improve the quality of a protein and utilization. ठीक है। Fats and oils. Fats and oils are concerted source of energy in our diet. One kilo, one gram of fat gives 9 kilo energy. Sorry, 9 kilogram of energy. Fats are made up of, uh, small unit fatty acids that are called, may be saturated and unsaturated. Saturated fatty acids are found in a solid fats. ठीक है, where are oil certain, uh, unsaturated fatty acids and vegetable oil are rich unsaturated fatty acids, and due to know there is a difference between fat and oil. ठीक है, जिसमें फैट होता है और ऑयल, ये डिफरेंट डिफरेंट वेज हैं। If substances liquid at room temperature it is called oil, and if some, uh, substance solid at room temperature it is known as fat. ठीक है, तो यहाँ पे डिफरेंस बता दिया गया। अब function and sources of fat and oil. Functions: provide concentrated source of energy, reduce the use of protein energy, carry fat soluble vitamin A, D, E, K into, uh, into the body of help in the absorption of these vitamins and help to maintain body temperature. The layer of a fat and under the skin help to conserve body that heat. Act as a cushion of, uh, cuisine to certain vital organs, help in the growth of tissues. Now, what are the special features जिसमें ऑयल एंड फैट होता है वो सारे सोर्सेज कौन-कौन से हैं? Cooking oil, ghee, butter, oil seed nuts, meat, poultry, fish, eggs, whole, whole milk cheese. ठीक है, तो ये सारी चीज़ें जो हैं जिसमें ऑयल होता है, फैट होता है, तो ये सारे सोर्सेज हैं। अब स्पेशल फीचर्स क्या क्या हैं? Fats improve texture as well as absorb, retain flavour, marking meals more appetizing. Fats have properties that help them to remain the stomach longer and prolong the feeling of fullness. ठीक है, जिसमें ऑयल होता है, अगर हम ऑयल वाली चीज़ें खाते हैं तो उस वजह से हमें भरा भरा पेट लगता है, हमें अच्छा लगता है, पेट में कोई प्रॉब्लम नहीं होती है और उस वजह से हमें अच्छा फील होता है, हैप्पीनेस फील होता है। ठीक है, और फ्लेवर का भी टास्क आता है ना कि भाई आपने ऑयल वाला जो खाना खाया है वो कहीं ना कहीं एक अलग सा होता है और बिना ऑयल वाला खाना जो होता है वो सूखा सूखा सा रहता है। ये सारी चीज़ें डिफरेंस बिटवीन भी रहता है टेस्ट में भी और आपकी बॉडी के लिए भी, ठीक है। Now what are the micronutrients? Okay, micronutrients में क्या-क्या फीचर्स हैं और ये सारी चीज़ें क्या हैं, तो हम नेक्स्ट वाले क्लास में, नेक्स्ट वाले क्लास में पढ़ेंगे। तब तक के लिए आप लाइक करिए, शेयर करिए, कमेंट करना बिल्कुल मत भूलिएगा। अब हम मिलते हैं कल नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, take care. Don't forget to share and subscribe the channel. Bye, take care.